तो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Smart Guide में। दोस्तों अगर आपके फ़ोन में इनकमिंग कॉल आती है तो क्या होता है कि आपके फ़ोन की जो call screen है वो दोस्तों call screen बिल्कुल सिंपल सी कुछ ऐसी दिखाई देती है। लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको आपके फ़ोन की एक ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक बताएंगे जिससे दोस्तों आप अपने फ़ोन की call screen पर जो है अपना वीडियो, जी हाँ दोस्तों photo नहीं, photo के बारे में मैंने पहले वीडियो बनाई थी जिस पर आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया था। तो अब दोस्तों आप अपना वीडियो लगा सकते हैं अपनी call screen पर। अब दोस्तों आपका कोई भी वीडियो लगाना चाहे, अपना ही नहीं, आपके कोई घर में छोटा बच्चा है, फैमिली मेम्बर है, किसी का भी वीडियो आप कैमरे से बना करके या कहीं से डाउनलोड करके कुछ भी लगा सकते हैं। बस दोस्तों आपके फ़ोन में वो वीडियो होना चाहिए। और इसके लिए दोस्तों आपको कोई भी एप्लीकेशन वगैरह कुछ भी इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आपके फ़ोन में ही एक ऐसी ट्रिक दी हुई होती है जिसकी मदद से दोस्तों आप बड़ी ही आसानी से अपने इनकमिंग कॉल स्क्रीन पर अपना वीडियो लगा सकते हैं। तो वीडियो दोस्तों बहुत ध्यान से दो मिनट देखना, उसके बाद आप भी बड़ी आसानी से इस ट्रिक को अपने फ़ोन में कर सकते हैं और अपने दोस्तों को चौंका सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप लोग इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में nice video, awesome, very good, very nice लिख के सेंड कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना और उस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर जितने भी ग्रुप्स हैं वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि ये ट्रिक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों अपने फ़ोन की इनकमिंग कॉल स्क्रीन में फ़ोटो लगाने के लिए आपको अपने डायलर में चले जाना है। अब दोस्तों आप जैसे ही डायलर में जाएंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है। अब दोस्तों सेटिंग में आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर आपको माई वीडियो शो की सेटिंग मिलेगी। अब दोस्तों अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग यहाँ पर नहीं मिलती है तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ से बाहर निकल आना है और आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। अब दोस्तों आप जब सेटिंग में जाएंगे तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे दोस्तों हर एक फ़ोन में एक सेटिंग दी हुई होती है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के नाम से, तो इस पर आपको टैप करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ही टैप करेंगे तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर नीचे आपको पर्सनलाइजेशन की सेटिंग मिलेगी, तो इस पर आपको टैप करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप नीचे आएंगे तो आपको माई वीडियो शो की सेटिंग मिलेगी, तो इस पर आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आप जैसे टैप करेंगे तो आपको ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस दिखाई देगा और नीचे आपको प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है। अब हो सकता है दोस्तों आपके फ़ोन में ऊपर कहीं प्लस का आइकन हो, तो कुल मिलाकर आपको प्लस का आइकन ढूंढ लेना है, या आपके फ़ोन में हो सकता है ऐड लिखा हो तो ऐड या प्लस का आइकन पर आपको क्लिक करना है इस तरीके से और यहाँ पर आपको ओके करना है। आप जैसे ओके करेंगे आपकी गैलरी में ले जाएगा। आप जिस भी वीडियो को लगाना चाहते हैं आपको वो वीडियो सेलेक्ट करनी है। जैसे कि मैं इस वीडियो को लगाना चाहता हूँ तो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद अप्लाई कर देना है और अलाउ कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक बार फिर से इसे अप्लाई करना है और यहाँ से लग चुका है। अब एक बार फिर से इस पर टैप करना है और अब ये अप्लाई हो चुका है, अब यहाँ पर लग चुका है। अब यहाँ से आपको बाहर निकल आना है। तो अब चलिए दोस्तों मैं अपने दूसरे नंबर से call करता हूँ और देखता हूँ कि जो वीडियो मैंने अपने लगाया था वो incoming call screen पर वीडियो चल के आता है तो नहीं। वाह दोस्तों, यहाँ पर आप देखते हैं जिस वीडियो को मैंने लगाया था वो वीडियो हमारा यहाँ पर जो है प्ले हो रहा है और कितनी ज़बरदस्त तरीके से हमारा वीडियो प्ले हो रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप किसी भी वीडियो को लगा सकते हैं, डाउनलोड करके खुद का वीडियो, किसी का भी वीडियो लगा सकते हैं और फिर आपकी call screen कितनी ज़बरदस्त लग रही है आप खुद देख सकते हैं दोस्तों। call आ रही है और यहाँ से आप call रिसीव कर सकते हैं, कट कर सकते हैं और अब आपको कोई भी एप्लीकेशंस वगैरह डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखा दोस्तों आप लोगों ने किस तरीके से यहाँ पर आप बड़ी ही आसानी से call screen पर फोटो लगा सकते हैं। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप लोग नीचे कमेंट करिए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.